नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं media today TV. संयुक्त राष्ट्र संघ की मानव अधिकार कमेटी ने हिजाब पर भेदभाव को लेकर France को लताड़ लगाई है। संयुक्त राष्ट्र संघ की मानव अधिकार समिति ने एक मुस्लिम महिला की याचिका पर यह फैसला सुनाया है, जिसे हिजाब पहनकर स्कूल में जाने से रोक दिया गया था। मानव अधिकार कमेटी ने कहा है कि France ने नागरिक और राजनीतिक अधिकारों से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय समझौते का उल्लंघन किया है। ये फैसला 2016 में की गई शिकायत के मामले में आया है। नाइमा मैजोद नाम की ये महिला 2010 से अपने अधिकार के लिए लड़ रही है। जब France की अदालतों से उसे इंसाफ नहीं मिला तो उसने मानव अधिकार कमेटी में अपनी याचिका दाखिल की। दरअसल 2010 में नाइमा France के एक स्कूल के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पहुंची थी। नाइमा ने अपने सर पर हिजाब पहन रखा था। नाइमा जब स्कूल के गेट पर पहुंची तब प्रिंसिपल ने उन्हें रोक दिया। नाइमा की याचिका पर फैसला सुनाते हुए संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार समिति ने इसे धार्मिक आजादी पर हमला बताते हुए France को फटकार लगाई है। समिति ने कहा है कि हिजाब पहनकर कार्यक्रम में भाग लेने से रोकना धार्मिक भेदभाव का कार्य है। याचिकाकर्ता के वकील ने कहा है कि संयुक्त राष्ट्र का ये फैसला महत्वपूर्ण है क्योंकि ये मुसलमानों के अधिकारों के सम्मान का मामला है। आपको बता दें, France में कई साल से मुसलमान महिलाएं और लड़कियां भारी दबाव का सामना कर रही हैं। उन्हें हिजाब के इस्तेमाल से रोका जा रहा है। France में हालिया वर्षों में इस्लामोफोबिया की लहर भी लगातार बढ़ती जा रही है और मुसलमानों पर हमले तेज हो रहे हैं। emanual macron की सरकार ने मुसलमानों के खिलाफ कई कानून भी पास किए हैं, जिनसे उनकी जिंदगी में मुश्किलें पैदा हुई हैं। 2004 में France ने स्कूली बच्चों पर सरकारी स्कूल में हिजाब और दूसरे धार्मिक प्रतीकों को पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया था। France की सरकार ने फरवरी 2022 में एक संस्था बनाई, जिसका काम यह है कि मुसलमानों के तौर तरीकों को फ्रांसीसी समाज के मुताबिक बदलें। दरअसल ये France में इस्लाम पर एक योजनाबद्ध हमला है। इस्लाम के बारे में मैक्रोन की सोच खराब है और वह इस्लाम को नुकसान पहुंचाने वाली हरकतों में शामिल है। इस्लामिक मानव अधिकार आयोग के प्रमुख ने कहा है कि मैक्रोन खुलेआम इस्लाम पर हमला कर रहे हैं, वो इस्लाम के लिए संकट पैदा करना चाहते हैं, जबकि हकीकत यह है कि France की नीतियां और यूरोपीय नेता खुद गंभीर संकट में पड़ गए हैं। France में कई मस्जिद सील कर दी गई और उन पर ताला लगा दिया गया। इतना ही नहीं, वहां की सरकार मस्जिद मदरसों पर भी कड़ी निगरानी रखती है। France में राष्ट्रपति चुनाव से पहले भी हिजाब मुद्दा गर्मा गया था। France की राष्ट्रपति उम्मीदवार मरीन लीपेन ने चुनावी वादा किया है कि अगर वो सत्ता में आई तो हिजाब पहनने वाले मुसलमानों पर जुर्माना लगाएंगी। ऐसे में संयुक्त राष्ट्र संघ की कमेटी का ये फैसला France के उन अधिकारियों को मुंहतोड़ जवाब है जो अपना राग अलापते रहते हैं कि धर्म के प्रतीकों के इस्तेमाल की अनुमति नहीं दे सकते। अगर आपको न्यूज़ अच्छी लगे तो न्यूज़ को Like करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे media today TV चैनल को सब्सक्राइब करें और अब बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब मिलेंगे अगली खबर के साथ। शुक्रिया।